Friends, Hyundai Company ने Centro गाड़ी की तैयरी 2007 में बंद कर दी थी और इस तारीक के बाद Centro पाकिस्तान कभी भी नहीं आई दूसरी जानी बहुत सी इस्तिमाल शुदा गाड़ीयां मार्किट में मौझूद हैं लेकिन लोगों इन गाड़ीयों के कीमतों का कोई पता नहीं लेहाजा आज मैं आपको Hyundai Centro Executive 99 CC मैनवल के बारे में कम्प्लीट जानकारी दूँगा और आपको बताऊंगा के Hyundai Centro के डिफरेंट मौडल 2002, 2004, 2006, 2005, 2007 इनकी प्रैसिस क्या हैं ताके आप जब ये यूज गाड़ियां लेने जाएं Hyundai Centro की तो आपको मालूम हो सके के 2022 में इनकी कीमते क्या हैं अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करतीजेगा बेल आइकन को ज़रू पैस करतीजेगा ताके आपको ट्रू और सच्ची और खरी इन्फर्मेशन मिल सके इस चैनल के थरू तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ बगएर वाट जाय किये क्योंगे आपका वक्त भी कीमती है और मेरा भी फ्रेंड्स, होंडे सेंट्रो एक्जेक्टिव जो है वो एक 99 यानि के 1000 सीची इंजन की जो गाड़ी है और मैनवल ट्रास्मिशन के साथ है यह की स्टाइलिश और एक ट्रैक्टिव गाड़ी है जो के देती है आपको एक कोरियन कमपनी जिसका नाम है होंडे होंडे सेंट्रो एग्जेक्टिव पैक की गई है आइडियास के साथ और उसमें कमफर्टेबल और कड्वीनियन को बदे निज़र रखा गया है विकास इंटीरियर इसका बड़ा यूनीक है स्लीक डिजाइन और ब्यूटिफुल हैडलाइट्स और बैक लाइट्स ये आपको एक्सलेंट वियू देते हैं इस विकल के साथ और फ्रेंड्स अगर इस कीमत में अगर मैं आपसे ये बात करूँ सिंपल प्राइसिस की कि सेंट्रो दो हजार दो की प्राइस पाकिस्तान में कितनी है तो जनाब 4 से 5 लाग अगर आप सेंट्रो दो हजार दो मॉडल देखते हैं तो आपको 4 से 5 लाग में ले लेनी चाहिए सेंट्रो दो हजार तीन आपको 5 से 6 लाग में ले लेनी चाहिए ये इसकी बेस्ट प्राइस होगी उसके feature और specification क्या-क्या है मैं आपको main main feature तो बता सकता हूँ कि central locking होगी गाड़ी में steering adjustment है ये सब चीज़े देख लीजिए का गाड़ी में होनी चाहिए टेकोमीटर है, steering adjustment है AM, FM radio है गाड़ी में CD player है, central locking है airbags आपको मिलेगा driver की तरफ और एक passenger की तरफ application दिखी जाए, तो गाड़ी की overall length जो है, वो 3495 है mm की और width 1495 mm की है height 1580 की है और अगर मैं बात करूँ तो चार डोर है displacement 99, टिप अब 1000cc है, power जो है वो आपको ये देता है जनाब 54.25 PS 5700 RPM के उपर और 81.4 Newton meter 3250 RPM के उपर, transmission type आपको बता ही है, manual है और अगर इसका turning radius देखा जाए जो wheel steering का होता है, 4.6 का है टाइर जो है, 155 by 70 R13 के हैं specs की बात करें, तो ये गाड़ी पीछे से बिल्कुल flat होती है normally, और executive model का पिल्कुल अच्छा होता है आगे से गाड़ी बहुत ही जबरदस थे, अंदर से बड़ी खुबसूरा थे, चूंकि ये इंपोर्ट की जाती है, बाहर की है, लोकल मैड नहीं है, तो ये गाड़ी थोड़ी सी ब्लक्जियरियस मालूम होती है fuel economy की बात करें, तो जनाब ये fuel economy के हवाले से 15 से 18 किलोमीटर पर लिटर आपको देती है, और वही highway पे आपको 18 मिलती है, और city के अंदर 15 ये गाड़ी आपको देती है fuel tank capacity जो है, वो 35 लीटर का है, और performance की बात करें, तो ये गाड़ी जो है, बहुत ही जबरदस गाड़ी है, उन लोगों के लिए, जिनों ने इस गाड़ी को इस गाड़ी को इस्तिमाल किया है, वो इस गाड़ी को कभी छोड़ने पर राजी नहीं है हमेशा जो इसके लवर हैं, on day center के, वो हमेशा बात करते हैं, यही गाड़ी अगर आपको 2022 में new मिल जाए, तो आप इसी को पसंद करेंगे और अगर suspension की बात करें, तो suspension इसका Mac version इस्टुट कई है, वो ही stabilizer bar के साथ, rear जो suspension है, वो torison beam कही है, axle 3 link offset है, coil spring है, hydraulic है और इसके लावा brake जो है, वो front आपको ventilated disc है, और rear आपको self adjustment drum मिलेंगे तो अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा, बहुत सारा प्यार मेरी तरफ से, और खोदा हाफेज इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खतम करते हैं, अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई, तो like मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 million likes चीने